हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका iTube classes में। मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि क्यों India के बहुत सारे ऑफिशियल्स ने, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हो, Pakistan में जाके विजिट किया और उनके ऑफिशियल्स के साथ बैठ के बातचीत की। और वो सिर्फ बातचीत ही नहीं है बल्कि बहुत सारा डेटा भी हम लोगों ने शेयर किया है। जैसे कि जे एंड के के अंदर जो, जो रिवर्स है ना, इंडस रिवर है और उसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, कि India कौन कौन सी रिवर के ऊपर कौन कौन सा प्रोजेक्ट बना रहा है। एक तो हम लोगों ने ये इंफॉर्मेशन शेयर की। जो डैम हम लोग बना रहे हैं वहां पे कौन सी टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, कौन सा नया कनाल या कौन सा नया डैम हम लोग बनाने के लिए फ्यूचर में प्लानिंग कर रहे हैं, और कौन कौन से डैम की कंस्ट्रक्शन हम लोगों ने पूरी कर दी है, कौन सा डैम हम लोग एग्रीकल्चर के लिए बना रहे हैं, कौन सा डैम हम लोग, डैम जो है हम लोग डोमेस्टिक पर्पज के लिए बना रहे हैं। इस तरह की ढेर सारी इंफॉर्मेशन हम लोगों ने Pakistan के ऑफिशियल्स के साथ शेयर की है। उसी तरह की इंफॉर्मेशन Pakistan के ऑफिशियल्स ने भी हमारे साथ शेयर की है। अब आप सोच रहे होंगे कि भैया ये शेयर करने की नौबत क्यों आ गई, क्यों हमारे ऑफिशियल्स को वहां पे जाकर विजिट करना पड़ रहा है। देखिए, करना पड़ता है क्योंकि हम लोगों ने आपस में एक ट्रीटी की हुई है और उस ट्रीटी के अंदर ये प्रोविजन है कि समय-समय पे दोनों कंट्री के ऑफिशियल्स आपस में एक दूसरे के प्रोजेक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, राइट। लेकिन ये इंफॉर्मेशन सारी रिवर्स के बारे में नहीं है, सारे डैम्स के बारे में नहीं है, सिर्फ उन्हीं रिवर्स के बारे में है जो रिवर इंडस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरी हैं। दोस्तों इसको कहा जाता है Indus Water Treaty. तो यही मैं आज आपको बताने वाला हूं Indus Water Treaty के बारे में। इसका पूरा हम लोग पोस्टमार्टम करेंगे, हिस्ट्री जानेंगे इसकी, इसका प्रेजेंट जानेंगे और इवन इसका फ्यूचर भी जानेंगे, क्योंकि मोदी जी ने साफ-साफ कह दिया है कि भैया वाटर और खून एक साथ नहीं बह सकते, या तो आप खून खराबा रोकिए या फिर हम लोग पानी आपका रोक देंगे। तो इसीलिए भी ये थोड़ा सा न्यूज में आ गया है, Indus Water Treaty को लेके चर्चाएं हो रही हैं। चलिए बात करते हैं पूरे का पूरा टॉपिक क्या है आपको समझा देता हूं। तो थोड़ा सा हम लोग हिस्ट्री में चलते हैं। हिस्ट्री की बात देखो दोस्तों ऐसी है, 1948 से हम लोग हम थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं। देखिए 1947 में जब India इंडिपेंडेंट हुआ तो 48 में Pakistan ने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए और उसने India के ऊपर अटैक किया। जब Pakistan ने India के ऊपर अटैक किया तो हमारे हाथों में है ना उसकी दुखती रग थी। हमें पता है कि Pakistan का जो पंजाब प्रोविंस है, सिंध प्रोविंस है, पूरी तरह से एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड है। और भैया वहां पे जो रिवर्स जाती हैं, कौन सी जाती है ना, पता है ना आपको, इंडस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरी जिसे हम लोग पंजनद कहते हैं, सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम, ये सब हैं इंडस की ट्रीटी। तो जब उन्होंने हमारे ऊपर अटैक किया, हमने भी उनका पानी रोक दिया। हालांकि उस पानी को बाद में हम लोगों ने जाने दिया, पहले हम लोगों ने डाइवर्ट कर लिया था, लेकिन धीरे-धीरे बात यहां तक पहुंची कि 1954 में Pakistan चला गया यूनाइटेड नेशन के अंडर में।
ठीक है, यूनाइटेड मतलब 51 में ही चला गया था, लेकिन वो बात होते होते जो है 54 हो गया और 54 में यूनाइटेड नेशन के कहने पे World Bank ने यहाँ पे इंटरफेयर किया और World Bank ने दोनों कंट्री से बातचीत करना शुरू किया। तो 6-7 सालों तक ये लगातार बातचीत होती रही और फाइनली 1961 में दोनों कंट्री के बीच में अग्रीमेंट बना के चलिए ठीक है हम लोग एक ट्रीटी कर लेते हैं, क्योंकि ये रिवर देखिए चाइना से ओरिजिनेट होती है, इनमें से बहुत सारी रिवर्स है ना, हम India वाले पोर्शन को कवर करती हैं, जे एंड के को कवर करती हैं, फिर ये Pakistan में जाती हैं। तो यहाँ पे बेसिकली तीन कंट्री इन्वॉल्व है, लेकिन जो ये ट्रीटी बनी थी इसमें चाइना को इंक्लूड नहीं किया गया। यह ट्रीटी सिर्फ और सिर्फ India और Pakistan के बीच में है। 1960 में, ये ईयर आपने याद रख लेना है, हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और Pakistan के प्रधानमंत्री उस समय जो थे अयूब खान, दोनों ने बैठकर इस ट्रीटी के ऊपर सिग्नेचर किया। ठीक है, अब इस ट्रीटी के क्या-क्या प्रोविजंस थे देखिए आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। यहाँ पे अगर हम लोग इंडस रिवर की बात करें तो हमारे यहाँ पे जो है सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम और सबसे नॉर्थ में आ जाती है इंडस। सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम और इंडस, ये यहाँ पे आ जाती है, राइट। चेनाब को चेनाब हम लोग जे एंड के के अंदर कहते हैं। हिमाचल प्रदेश में चेनाब का नाम दूसरा होता है, इसे कहा जाता है चंद्रभागा। झेलम को हम लोग झेलम सिर्फ जे एंड के में कहते हैं। हिमाचल प्रदेश में झेलम को कहा जाता है कृष्ण गंगा। ये कुछ चीजें शायद आपको पहले से पता होगा। इन रिवर्स में से ब्यास एकमात्र ऐसी रिवर है जो India में ही ओरिजिनेट होती है, ठीक है, और कंप्लीटली पूरी तरह से India में ही रहती है। देखिए ये रही आपकी ब्यास, हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट होती है, हिमाचल प्रदेश से ट्रेवल करती है, पंजाब में एंट्री करती है और पंजाब में ही किसी दूसरी जगह पे जाके सतलुज में जाके ऐड हो जाती है एज अ ट्रिब्यूटरी। ठीक है जी, तो ये आपको थोड़ा सा फैक्ट याद रखना है। तो इस ट्रीटी के अंदर क्या हुआ, इस ट्रीटी के अंदर 80% जो वाटर है वो मिला Pakistan को और 20% वाटर मिल, पानी मिला India को। ठीक है, जो आपकी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, मतलब ईस्टर्न जो रिवर है सतलुज, ब्यास और रावी, ये जो तीन रिवर हैं सतलुज, ब्यास, रावी, इसका पानी मिला India को। हम लोग इसके पानी को जैसे मर्जी चाहे यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चिनाब, झेलम और इंडस, इसका पानी मिला Pakistan को। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि हम इनके पानी को टच नहीं कर सकते? ऐसा नहीं है। इस ट्रीटी के अंदर बहुत सारे प्रोविजंस हैं। इनका कहना है कि चिनाब, झेलम और इंडस, इस रिवर के पानी को भी India यूज कर सकता है, लेकिन कुछ टर्म्स एंड कंडीशन के साथ। जैसे आप उसका फ्लो नहीं रोक सकते, आप उसके पानी को डाइवर्ट नहीं कर सकते। कहने का मतलब यह है कि जो इनका फ्लो है ना, फ्लो कम नहीं होना चाहिए। हाँ, आप इसको दूसरे पर्पस के लिए यूज करो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको डोमेस्टिक पर्पस के लिए यूज करो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको नॉन कंजप्टिव जैसे आप उसको इरिगेशन के लिए यूज कर सकते हो, आप उनके वाटर को हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट बनाने के लिए भी यूज कर सकते हो। और यहीं से सारा मामला बनता है। देखिए, शुरुआत में तो हम लोगों ने वहाँ पे बहुत ज़्यादा डैम बनाए नहीं क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी की बहुत ज़्यादा डिमांड थी नहीं, लेकिन जैसे जैसे डिमांड बढ़ी तो India ने वहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट भी लगाने शुरू कर दिए। अब इस ट्रीटी के अंदर सिर्फ यही एक प्रावधान नहीं है, इस ट्रीटी के अंदर यह भी प्रावधान है। देखिए, सीधी सी बात है भैया, India Pakistan का आपस में झगड़ा चलती है, कितने युद्ध हो चुके हैं, लेकिन इस ट्रीटी ने इतने सारे युद्धों को सर्वाइव किया है। चाहे हमारे रिलेशन कितने भी खराब हो गए हों, अभी तक ये ट्रीटी अपनी जगह पे कायम है। इसी ट्रीटी को एक्चुअली दुनिया की सबसे सक्सेसफुल जो है ट्रीटी कहा जाता है, ये भी इसको एक टैग मिला है। इवन यूएसए के प्रेसिडेंट जो थे आइजनहावर, उन्होंने तो इसको कहा था this is one bright spot, it is one bright spot in a depressing world. तो ये थोड़ा सा ना एक उम्मीद की किरण नजर आती है दुनिया में कि भैया झगड़े होते हुए भी कहीं ना कहीं एक you know agreement का चांस बनता है। तो एक एग्जाम्पल सेट किया है यहाँ पे India और Pakistan ने कहीं ना कहीं इस ट्रीटी के द्वारा। हालांकि इसके ऊपर अभी क्वेश्चन मार्क उठाया जा रहा है, वो एक अलग बात हो सकती है। तो इस ट्रीटी में पानी जिसको मिलना था मिल गया। अभी बात आती है डिस्प्यूट की। झगड़े होना तो बिल्कुल आम सी बात है, वो तो होगा ही होगा। तो अगर किसी भी डैम को लेके कोई भी क्वेश्चन आया करता है, किसी भी प्रोजेक्ट को लेके, एग्रीकल्चर या कोई भी हो, अगर उसके कोई भी सवाल होता है तो हम लोगों ने इसके लिए एक प्रोविजन बनाया है। हम लोगों ने एक परमानेंट जो है इंडस कमीशन बनाया है, परमानेंट इंडस कमीशन। ये कमीशन टाइम टू टाइम आपस में मीटिंग करता है और एक दूसरे के प्रोजेक्ट की इंफॉर्मेशन आपस में शेयर करता है। तो जो प्रेजेंटली मैंने आपको बताया था, जो पिछले हफ्ते ही हमारे ऑफिशियल्स वहां पे गए थे, वो इसी के तहत गए थे, परमानेंट इंडस कमीशन। कभी वो यहां आते हैं, कभी हम वहां जाते हैं, ठीक है। एक तो उन्होंने ये बताया कि भैया आपको इंफॉर्मेशन शेयर करनी है। दूसरी बात, अगर किसी बात को लेके आपके मन में डाउट है, आपके मन में किसी चीज को लेके कुछ डिफरेंसेस हैं, तो उसके लिए आप क्या करोगे? उसके लिए आप जो है न्यूट्रल एक्सपर्ट्स के पास जा सकते हो। न्यूट्रल एक्सपर्ट, अब ये पूरा मामला क्या है देखिए बताता हूं आपको। देखिए, ये ट्रीटी सिर्फ India और Pakistan के बीच में ही नहीं है, बल्कि यहाँ पे World Bank भी इन्वॉल्व है। World Bank भी इसके अंदर सिग्नेटरी है, उसने भी अपने सिग्नेचर किए हुए हैं। बेसिकली जो कमीशन, जो ब्रोकर होता है ना, ब्रोकर, World Bank ने डील ब्रोक करवाई थी। अब देखिए क्या होता है, अगर इन दोनों को किसी प्रोजेक्ट के ऊपर डाउट है तो World Bank क्या करेंगे, जो आएंगे दोनों World Bank के पास कि माई बाप हमारे हमारे इस तरह से डाउट है, आप कुछ सोल्यूशन बताइए। तो World Bank अपने आप सोल्यूशन नहीं बताता। World Bank क्या करता है, कुछ सात ऐसे ऑफिसर्स को अपॉइंट करता है जो कि पूरी तरह से न्यूट्रल होते हैं। ना वो India से होते, ना वो Pakistan से होते, वो किसी न्यूट्रल कंट्री से होते हैं और दोनों पार्टी उस पर अग्री करती हैं। फिर ये जो बाद में सात लोग होते हैं ना, ये उस केस की सुनवाई करते हैं।
तो ये होते हैं न्यूट्रल एक्सपर्ट। कौन अपॉइंट करता है? World Bank अपॉइंट करता है, मतलब World Bank की हेल्प से अपॉइंट किए जाते हैं। चलिए ये बात हो गई। तो मान लीजिए जैसे आपको कोई कोई टेक, कोई टेक्निकल डाउट हो गया इस तरह का, तो ये तो हो गए सिर्फ डिफरेंसेस, ठीक है। तो डिफरेंस होने के बाद अगर आपको किसी प्रोजेक्ट में डाउट है, कोई डिस्प्यूट है, जैसे मान लो India ने किसी रिवर के ऊपर कोई प्रोजेक्ट बनाया, Pakistan वालों को डाउट हुआ, पहले तो उन्होंने India वालों से सीधा सीधा पूछेंगे भैया ऐसे ऐसे करके बात हमें इस बात पर डाउट है, तो अगर India उस बात पे अग्री नहीं करता है तो ये सात मेंबर की कमेटी जो है बनाई जाती है under this dispute resolution. Under this dispute resolution इसे कहा जाता है कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, ठीक है, court of arbitration, court of arbitration. तो देखिए यहाँ पे तीन चीजें हैं। पहली चीज है इंफॉर्मेशन शेयर करना, जो कि परमानेंट Indus Commission के तहत होती है। दूसरी बात होती है एक दूसरे के डिफरेंसेस को सुनवाई करना, जो कि न्यूट्रल एक्सपर्ट करते हैं। तीसरी बात होती है डिस्प्यूट को रिजोल्व करना। तो ये जो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन होता है, इसको, इसकी अपॉइंटमेंट भी World Bank के द्वारा ही की जाती है, और ये हर केस की सुनवाई करते हैं, विटनेस की सुनवाई करते हैं, टेक्निकल टीम की सुनवाई करती हैं और फिर अपना वर्डिक्ट सुनाते हैं। ये रहता है यहाँ पे पूरे का पूरा मामला। ये आपको बस थोड़ा सा इसके बारे में पता होना चाहिए। और इस ट्रीटी में क्या है, इसके तहत आप जो है कुछ खास डिस्प्यूट को पढ़ सकते हो। जैसे अगर हम यहाँ पे डिस्प्यूट करें तो सबसे बड़ा डिस्प्यूट अभी तक रहा है वो रहा है किशन गंगा रिवर के ऊपर। किशन गंगा, किशन गंगा के ऊपर जो है India ने डैम बना रही थी। India ने यहाँ पे एक बहुत बड़ा डैम बनाया तीन सौ तीस, थ्री थर्टी मेगावाट का किशन गंगा प्रोजेक्ट। और ये जो किशन गंगा प्रोजेक्ट है वो है झेलम रिवर के ऊपर। इसको लेके Pakistan ने क्वेश्चन रेज किए थे और Pakistan ने World Bank को अप्रोच किया। World Bank ने पहले न्यूट्रल एक्सपर्ट बनाया, कमेटी बनाई, उसके बाद कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बनाया। अभी तक वो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का मामला बेसिकली चल रहा है, लेकिन India ने कंस्ट्रक्शन बंद नहीं की है। कहीं ना कहीं World Bank की जो बनाई हुई कमेटी है उसने India वाले पॉइंट को यहाँ पे रेज किया है। ये चीज हो गई। तो एक तो किशन गंगा वाला प्रोजेक्ट हो गया। यहाँ पे एक और प्रोजेक्ट भी था जो कि काफी ज्यादा न्यूज में रहा था, वो था रात, रात, रातले। रातले प्रोजेक्ट जो है ये चेनाब रिवर के ऊपर बना हुआ है और ये 850 मेगावाट का प्रोजेक्ट है। इसको लेके भी Pakistan ने क्वेश्चन रेज किए हुए हैं, जो मामला अभी चल रहा है। उसके अलावा एक और प्रोजेक्ट है जिसे कहा जाता है तुलबुल बैराज, तुलबुल बैराज प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट भी जो है झेलम रिवर के ऊपर चल रहा है, इसको लेके भी बहुत सारे डाउट हैं। कई सारे प्रोजेक्ट को लेके वहां पे डाउट किए गए हैं, जिसका समय कई प्रोजेक्ट, कई डाउट ऐसे हैं जिनका सॉल्यूशन हो चुका है, कई डाउट ऐसे हैं जिसका सॉल्यूशन नहीं हुआ है। प्रेजेंटली जो प्रोजेक्ट हम लोग कर रहे हैं और जिसके बारे में हम लोगों ने इंफॉर्मेशन शेयर की है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। कीरू प्रोजेक्ट है, ठीक है, लोअर कलानी प्रोजेक्ट है, डोडा प्रोजेक्ट है चेनाब रिवर के ऊपर, ठीक है। उसके अलावा फाजिल्का ड्रेन है, इसकी लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये हो जाती है यहाँ से हमारी सतलुज रिवर, ठीक है, और यहाँ जाके ये Pakistan में चली जाती है, इधर से निकलती है। यहीं पे कहीं Pakistan से एक छोटा सा जो है कनाल आती है और सतलुज रिवर में आके यहाँ पे ऐड हो जाती है India के अंदर। इसके ऊपर भी Pakistan एक प्रोजेक्ट बना रहा है जिसको लेके India ने यहाँ पे डाउट रेज किए। तो एक छोटे भी प्रोजेक्ट हो सकते हैं, बड़े भी प्रोजेक्ट हो सकते हैं, तो डाउट तो होते रहते हैं। Over a period of time India ने बहुत सारे डैम को वहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया है, जैसे चेनाब रिवर के ऊपर हम लोगों ने कई सारे डैम को कंस्ट्रक्ट किया है, जैसे आपका जैसे अगर मैं बताऊं वहाँ पे सलाल एक प्रोजेक्ट हम लोगों ने किया है, दुलहस्ती प्रोजेक्ट हम लोगों ने किया है, ब्यास रिवर के ऊपर हम लोगों ने प्रोजेक्ट बनाया है, जैसे पोंग प्रोजेक्ट बनाया है, है ना, पांडो प्रोजेक्ट भी हम लोगों ने ब्यास रिवर के ऊपर बनाया है, रावी के ऊपर भी, भी हम लोगों ने कई सारे प्रोजेक्ट बनाए हुए हैं, जैसे थीन है ना, इसे जो है रंजीत सागर डैम भी कहा जाता है। इसी तरह के कई सारे डैम बनाए हैं, कई सारे डैम को लेके वहाँ पे दिक्कत होती है। देखिए जो ईस्ट में बनाए गए ना, जैसे रावी, ब्यास और सतलुज के ऊपर जो डैम बनाए हैं, इसको लेके तो आप ज़्यादा डिस्प्यूट नहीं क्रिएट कर सकते, लेकिन जो इंडस के ऊपर हम लोगों ने बनाए हैं, चेनाब के ऊपर बनाए हैं, झेलम के ऊपर बनाए हैं, उनको लेके Pakistan बार बार यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करता है। लेकिन प्रेजेंट स्टेटस क्या है, जब से यूरी पे अटैक हुआ था, पुलवामा अटैक हुआ, पुलवामा अटैक हुआ, तब मोदी जी ने, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कई बार ऐसा बोला कि अगर आप इसी तरह से अपनी हरकतों से बाज नहीं आए ना भैया, तो हम लोग इस वाटर ट्रीटी के ऊपर जो है डाउट करते हैं, मतलब हम इसको ना मॉडिफाई कर सकते हैं, ऐसा उन्होंने कहा। देखिए कहना एक अलग बात होती है, लेकिन जो कोई ट्रीटी होती है ना दोस्तों, वो एक इंटरनेशनली बाइंडिंग ट्रीटी होती है। इतना आसान नहीं होता कि जहाँ पे World Bank इन्वॉल्व होता है, इंटरनेशनल कम्युनिटी इन्वॉल्व होती है, या किसी ट्रीटी से बाहर जाना। तो बोला उन्होंने तो है, लेकिन इस ट्रीटी के अंदर ये प्रोविजन भी ऑलरेडी दिया हुआ है कि कोई भी एक कंट्री यूनिलैटरली इससे वॉकआउट नहीं कर सकती अपनी मर्जी से, ठीक है। दूसरी कंट्री को भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा, World Bank को भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा, यूनाइटेड नेशन को भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा। तो इससे वॉकआउट करना इतना आसान नहीं। लेकिन जिस तरह से Pakistan हरकतें कर रहा है यूरी के अंदर, पुलवामा के अंदर, और भी बहुत सारी चीजें करता रहता है, India ने इस ट्रीटी के ऊपर डाउट यहाँ पे डेफिनेटली अपने रेज किए हुए हैं, ठीक है। और India का कहना है कि अगर आप ऐसे ही चलते रहे तो ये जो ट्रीटी इतने सालों से चल रही थी उसको को जो है हम लोग कैंसिल आउट कर सकते हैं और आपके ऊपर दबाव बना सकते हैं। बेसिकली India इसको डिप्लोमेटिकली Pakistan के ऊपर प्रेशर डालने के लिए भी यूज़ कर रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो यही तो फिलहाल इसका स्टेटस है। इसको शुरुआत में इसके बारे में कुछ बातें हुई थी, लेकिन अभी ये ठंडे बस्ते में चला गया है, क्योंकि ये जो परमानेंट Indus Commission है उसकी मीटिंग थी, इसलिए न्यूज़ में था। बस ये थोड़ी बहुत चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके अलावा ये जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे देख रहे हो, अगर आपको ये डॉक्यूमेंट चाहिए तो उसके लिए क्या करोगे, डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पे आपको व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, या तो वो उसको ज्वाइन कर लो ग्रुप को, या फिर हमारा वहाँ पे Telegram का लिंक दिया हुआ है, या फिर Telegram चैनल पे चले जाओ। दोनों जगह पे डॉक्यूमेंट आपके साथ मैं शेयर कर दूंगा, बहुत काम आने वाला है प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी। अच्छी खासी डिटेल यहाँ पे दी हुई है, जाके आप देख सकते हो। बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो ठीक ठाक लगा है तो लाइक इसको जरूर किया करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। हालांकि आजकल हम वीडियो थोड़ी कम लेके आ रहे हैं क्योंकि मैं थोड़ा सा ज़्यादा बिजी चल रहा हूँ, लेकिन आपसे प्रॉमिस करता हूँ जैसे ही मैं यहाँ से फ्री होता हूँ आपके लिए रेगुलरली वीडियो मैं जरूर लेके आऊँगा। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best, जय हिंद।